हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी ठीक होंगे और जम के मेहनत कर रहे होंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है कि आज हम लोग पढ़ेंगे एरोमेटिसिटी। हमारे जेई और NEET के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इसमें एक से दो क्वेश्चन हमारे हर साल आते हैं, ठीक है? तो आपके क्वेश्चंस किस टाइप के होते हैं कि बताइए, आपको ऑप्शंस दिए गए होते हैं कि इसमें से कौन सा AROMATIC कंपाउंड है, कौन सा NON-AROMATIC है और कौन सा ANTI-AROMATIC है। तो इससे हमें क्या पता चला कि हमारे तीन सब टॉपिक हैं इसमें। सबसे पहला है AROMATIC कंपाउंड्स, दूसरा है हमारे NON-AROMATIC कंपाउंड्स और तीसरे हैं हमारे ANTI-AROMATIC कंपाउंड्स, ठीक है। तो एरो, एरोमेटिसिटी में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे AROMATIC कंपाउंड्स। एरोमेटिसिटी में सबसे पहला हमारा टॉपिक है AROMATIC कंपाउंड्स। एरोमा से आप क्या समझते हैं? एरोमा वर्ड आपने कहीं सुना होगा कि स्वीट स्मेलिंग, अ, जो हमारे कंपाउंड्स होते हैं उनको क्या कहते हैं हम? AROMATIC कंपाउंड्स होते हैं, जिनकी खुशबू हमें पसंद आती है, जो स्वीट स्मेलिंग कंपाउंड है, these are known as AROMATIC compounds, ठीक है। तो अब मैंने जैसे कि कहा कि हम लोगों को पहचान में आना चाहिए कि ये वाला जो हमारा कंपाउंड है ये AROMATIC कंपाउंड है, तो इसको हम कैसे पहचानेंगे? इसके लिए हमारी कंडीशंस होती हैं, ठीक है। हम लोग देखते हैं कौन-कौन सी कंडीशंस होती हैं। सबसे पहले कंडीशन होती है हमारी कि कंपाउंड शुड बी साइक्लिक। क्या होना चाहिए? जो हमारा कंपाउंड होना चाहिए वो साइक्लिक होना चाहिए, मतलब जहाँ से शुरू करे वो वहीं पे खत्म हो जाए। साइक्लिक कंपाउंड्स, जैसे क्लोज स्ट्रक्चर जो होते हैं हमारे, ये सारे हमारे क्या है? साइक्लिक कंपाउंड्स, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ओके, साइक्लिक कंपाउंड्स। दूसरी हमारी कंडीशन है compound should be planar. Compound should be planar. हमें कैसे पता चलेगा कि कोई कंपाउंड प्लेनर है, मतलब वो एक प्लेन में एग्जिस्ट करता है या नहीं करता? उसके लिए एक ट्रिक है कि आप लोगों को देखना है कि उसके जितने भी कार्बन एटम्स हैं, कंपाउंड के जितने भी कार्बन एटम्स हैं, उन सबकी हाइब्रिडाइजेशन क्या होनी चाहिए? sp2। जितने हमारे सारे के सारे कंपाउंड, जो कंपाउंड के कार्बन होंगे, अगर वो sp2 हाइब्रिडाइज्ड होंगे तो हम लोग कह लेंगे कि ये हमारा प्लेनर स्ट्रक्चर है, ठीक है। तीसरा देखते हैं कॉन्जुगेशन।
कॉन्जुगेशन, ठीक है। कॉन्जुगेशन मतलब कि हमारे उसमें रेजोनेंस होना चाहिए और वो भी पूरे स्ट्रक्चर के अंदर, ठीक है। रेजोनेंस होना चाहिए और पूरे स्ट्रक्चर के अंदर होना चाहिए, ठीक है। सेकंड कंडीशन में कोई डाउट नहीं है। And last one is Huckel's rule. ये पहली बार सुना होगा, नया नाम। हक्कल्स रूल क्या होता है? हक्कल ने कहा था कि कंपाउंड जो है ये formula four N plus two, ये फॉर्मूला क्या है उसको वैलिड करना चाहिए। देखिए कि अगर हम लोग, अ, H N plus four N plus two electron हमारे अगर उसके अंदर प्रेजेंट है तो वो हमारा क्या है, Aromatic है, और अगर नहीं है तो वो क्या है हमारा Non-Aromatic या Anti-Aromatic में से कुछ होगा, ठीक है। तो इसका एक एग्जाम्पल से समझते हैं इसको हम। देखिए, हाँ जी, इसके एक एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं कि हमारा जो ये एग्जाम्पल है, सबसे पहले क्या ये साइक्लिक है, हमें दिख रहा है साइक्लिक है, ठीक है। क्या इसके सारे कार्बन हमें sp2 hybridise दिख रहे हैं? वो भी दिख रहे हैं, sp2 है, ये भी sp2 है और ये भी sp2 है। क्या इसमें कॉन्जुगेशन हो रही है? कॉन्जुगेशन देखो जरा, यहाँ पे हमें दिख रहा है double bond, single bond and this D, um, D orbital, तो हमें दिख रहा है कि इसमें कॉन्जुगेशन भी हो रही है, ठीक है। डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड और अपना ऑर्बिटल, तो कॉन्जुगेशन हो रही है, हमारा प्लेनर है, हमारा साइक्लिक है। तीसरा देखते हैं हक्कल रूल फॉलो कर रहा है या नहीं, ठीक है। देखिए इसमें कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, पहले पाई बॉन्ड देख लेते हैं। एक पाई बॉन्ड है, एक पाई बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे? वेरी ऑब्वियस, दो इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है। तो अब देखते हैं कि हक्कल रूल दो इलेक्ट्रॉन के लिए क्या कहता है। तो हक्कल रूल यहाँ पे हम जरा सॉल्व कर लेते हैं, प्लस टू। अगर हम यहाँ n की वैल्यू जीरो रख दें, n की वैल्यू अगर हम जीरो रख दें तो क्या हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन आ जाएँगे, ठीक है। अगर n की वैल्यू हम वन रख दें तो क्या हमारे पास सिक्स आ जाएगा। अगर n की वैल्यू हम थ्री रख दें, four into three twelve, sorry two रख दें, सबसे पहले टू रख दे तो eight plus two ten electrons. फिर उसके बाद अगर हम थ्री रख दें तो ट्वेल्व प्लस फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। तो हम लोग इसमें इलेक्ट्रॉन्स जब चेक कर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन्स चेक करने के हमें क्या पता चला कि यहाँ पे जो दो इलेक्ट्रॉन हैं ये हमारे वैलिड होते हैं। तो क्या हमारे इस वाले कंपाउंड में दो इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं? दो इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। तो ये क्या है हमारा Aromatic कंपाउंड है, Aromatic कंपाउंड है, ठीक है। ऐसी एक एग्जांपल और देखते हैं हम लोग।
हाँ जी, क्या लग रहा है ये हमारा AROMATIC कंपाउंड होगा या नहीं होगा? देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं साइक्लिक है। हमारे, हम सबको दिख रहा है कि इसमें जो कार्बन है वो भी sp2 है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं क्या ये कॉन्जुगेशन में है, दिख रहा है डबल बॉन्ड हमारा, अ, नेगेटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज और फिर डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड के बाद, ठीक है, दिख रहा है double bond, single bond, negative charge, फिर सिंगल बॉन्ड, नेग-, अ, नेगेटिव चार्ज और फिर हमारा सिंगल बॉन्ड। तो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर क्या है, कॉन्जुगेशन में है। ओके, अब हकल रूल चेक करते हैं। इसमें हमें क्या दिख रहा है कि एक हमें पाई बॉन्ड दिख रहा है, one pi bond, that means दो इलेक्ट्रॉन तो यहाँ पे हो गए। ओके, और जो हमारा जो नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज क्या हमारा पार्टिसिपेट कर रहा है कॉन्जुगेशन में? हाँ जी कर रहा है, हमारा नेगेटिव चार्ज कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है। तो दो इलेक्ट्रॉन इसके और दो इलेक्ट्रॉन इसके, कितने इलेक्ट्रॉन हुए? चार इलेक्ट्रॉन, टोटल सिक्स इलेक्ट्रॉन। तो छह इलेक्ट्रॉन जो है ये भी हमारा AROMATIC वाला पार्ट है। तो क्या ये हमारा AROMATIC कंपाउंड है? जी हाँ, this is also our AROMATIC compound. Okay, ये भी हमारा क्या है, AROMATIC कंपाउंड है। एक और देखते हैं एग्जांपल, सबसे फेमस एग्जांपल। हाँ जी, सबको पता ही है क्या है, बेंजीन है। तो बेंजीन जो है हमारा AROMATIC कंपाउंड है या नहीं, देखिए साइक्लिक है, कॉन्जुगेशन दिख रहा है, double bond, single bond, double bond, single bond, double bond, single bond, ठीक है। अब क्या है, हक्कल रूल चेक कर लेते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छह इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं। तो क्या हमारे छह इलेक्ट्रॉन होते हैं तो वो हमारा AROMATIC होता है या नहीं होता है? हाँ जी, वो हमारा बिल्कुल AROMATIC कंपाउंड होता है। ओके, कोई दिक्कत परेशानी? जरा ये बताइए, ये भी स्ट्रक्चर आप लोगों ने देखा हुआ होगा। हाँ जी, ये हमारा AROMATIC कंपाउंड है या नहीं है, बताइए जरा, मैं एक मिनट दे रही हूँ सोचने के लिए। क्या नाम होता है इसका? पिरिडीन, ठीक है। ये हमारा AROMATIC होगा या नहीं होगा? कॉन्जुगेशन दिख रहा है इसमें, दिख रहा है या नहीं? कॉन्जुगेशन वैसे नहीं दिख रहा है हमें, double bond, single bond, double bond, उसके बाद हमारा कहाँ दिख रहा है कॉन्जुगेशन? देखिए इसमें कॉन्जुगेशन होता है। जो हमारा नाइट्रोजन होता है, नाइट्रोजन के पास क्या होते हैं, दो लोन पेयर होते हैं। तो ये लोन पेयर हमारे क्या है, रेजोनेंस के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो पूरे के पूरे कंपाउंड में क्या हो रहा है, रेजोनेंस हो रहा है। तो ये क्या है, एक हमारा कॉन्जुगेटेड स्ट्रक्चर है, ठीक है, कॉन्जुगेटेड है। देखिए हर बार जरूरी नहीं है आपको लोन पेयर शो करके दे, आपको जरूरी नहीं है, आपको पता होना चाहिए कि नाइट्रोजन के पास यहाँ पे लोन पेयर है और सिर्फ लोन पेयर है नहीं, वो कॉन्जुगेशन भी शो कर रहा है, ठीक है। तो ये अब हम लोग गिन लेते हैं कितने हुए, एक दो तीन चार पांच छह, छह इलेक्ट्रॉन। That means Huckel rule जो है ये फॉलो कर रहा है। और ये भी क्या है हमारा AROMATIC कंपाउंड है, ठीक है। मेरे ख्याल से किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अब तक, परेशानी दिक्कत नहीं। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट, अब हम लोग देखते हैं Non-Aromatic और ANTI-AROMATIC compounds. जैसे कि अभी हम लोग AROMATIC कंपाउंड्स पढ़ते हुए आए हैं, तो AROMATIC कंपाउंड्स में भी हमारी क्या थी, चार कंडीशंस थी। तो यहाँ पे भी हमारी क्या है, सेम कंडीशंस है। सबसे पहले कंडीशंस देख लेते हैं। पहली कंडीशन है हमारी जो उसमें भी थी, ये हमारे cyclic compound should be cyclic structure, ठीक है, ANTI-AROMATIC होने के लिए भी। दूसरा है हमारा कि जो हमने वहां पे देखा था, same compound should be planar. कैसे चेक करेंगे, वही कि sp2 देख लेंगे हम लोग, sp2 carbon, okay. तीसरी है compound should be in conju, compound should be in conjugation. Compound को पूरे throughout the structure resonance show करना पड़ेगा, ठीक है, compound should be in conjugation. Last वाली जो हमारी है थोड़ी सी अलग है, लास्ट वाली है हकल रूल ही है बट अलग क्या है, वहां पे क्या पढ़ा था हमने, four N plus two rule, यहाँ पे पढ़ेंगे हम four N rule, okay. Four N electron हमारे जो होंगे वही हमारा क्या होगा, ANTI-AROMATIC कंपाउंड होगा, ठीक है। फोर एन जरा देख लेते हैं, इसमें हम जीरो तो डालेंगे नहीं, नहीं तो फायदा ही क्या होगा पूरे हमारे फॉर्मूला का। पहला वन डालते हैं, ठीक है, वन डालेंगे तो कितने इलेक्ट्रॉन आएंगे, चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है। कितने आए हमारे, फोर। सेकंड टू डालते हैं तो दूसरा आया हमारा एट इलेक्ट्रॉन ठीक है? तीन डालेंगे तो क्या है हमारा? ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन याद कर लेते हैं, फोर, एट एंड ट्वेल्व। जरा हम लोग पीछे देख लेते हैं, पीछे क्या आया था हमारा? Two, six, ten and twelve. दो आया तो क्या होगा? Aromatic. हमारा फोर आया तो ANTI-AROMATIC, सिक्स आया तो फिर Aromatic, और उसके बाद हमारा एट आया तो ANTI-AROMATIC, टेन आया तो क्या? फिर से Aromatic, और उसके बाद ट्वेल्व आया तो क्या? ANTI-AROMATIC। ये और ये हम लोगों को वैसे भी इतने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो याद हो ही जाएगा। ठीक है, four electron, eight electron and twelve electron. Okay, next देखते हैं हम लोग क्या एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल देख लेते हैं। हाँ जी, साइक्लिक है, बिल्कुल है, प्लेनर है, बिल्कुल है, कॉन्जुगेशन में है, कौन सी कॉन्जुगेशन हो रही है? डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड और लोन पेयर, ये भी हो रहा है। इलेक्ट्रॉन्स काउंट कर लें, इलेक्ट्रॉन्स काउंट कर लेते हैं, one two three and four. कितने इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं हमें? फोर इलेक्ट्रॉन्स। और हमारा अभी क्या था लास्ट में देखिए, फोर इलेक्ट्रॉन्स वाले हमारे क्या थे? थे भाई, हकल रूल हमारे फॉलो करते थे, किसके लिए? ANTI-AROMATIC के लिए। तो ये कौन सा हुआ हमारा? ANTI-AROMATIC compound. ठीक है, कोई दिक्कत? नेक्स्ट देख लेते हैं जरा। हाँ जी बताइए, AROMATIC, ANTI-AROMATIC दो ही है, अभी तो हमने यही पढ़ा है, तो दो ही पॉसिबिलिटीज हो सकती है। साइक्लिक है, प्लेनर है, फिर से हम लोग क्या कर लेते हैं, सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स गिन लेते हैं। एक बॉन्ड में दो इलेक्ट्रॉन, तो दो बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन? चार इलेक्ट्रॉन फिर से हमारे, तो चार इलेक्ट्रॉन है हमारे इसमें। देखिए हमारे इसमें कॉन्जुगेशन भी हो रहा है, pi bond, double bond, single bond, double bond, single bond, पूरे स्ट्रक्चर में हमारा क्या हो रहा है? कॉन्जुगेशन हो रहा है। चार इलेक्ट्रॉन भी आ गए हैं, तो कौन सा हुआ? ANTI-AROMATIC compound. ठीक है, दिक्कत परेशानी नहीं। अब हम लोग देख लेते हैं, देखिए हम लोगों को अपने AROMATIC कंपाउंड पहचान में आ गए, हम लोगों को ANTI-AROMATIC कंपाउंड्स पहचान में आ गए, तो अब जो बाकी बचे वो क्या बचे? वो हमारे NON-AROMATIC वाले बचे। तो हम लोगों के लिए NON-AROMATIC पढ़ने के लिए कोई कंडीशन ऐसे एज सच रटने की जरूरत नहीं है। हम लोग दो ही याद रखते हैं कि अपने Aromatic को पहचान लेते हैं, नॉ अपने ANTI-AROMATIC को पहचान लेते हैं, और जो भी बचा हमारा वो क्या बचा? <clears throat> नेक्स्ट वाला हमारा क्या बचा? NON-AROMATIC compounds.
Non-aromatic compounds. हम्म, देखिए कंपाउंड को साइक्लिक होने की जरूरत नहीं है, प्लेनर होने की जरूरत नहीं है, हकल रूल तो है ही नहीं, तो हम लोगों को बस क्या देखना है, अपने AROMATIC कंपाउंड पहचानने हैं, ANTI-AROMATIC कंपाउंड्स पहचानने हैं, और बाकी जो बचे वो हमारे क्या हुए, NON-AROMATIC। जरा एक एग्जाम्पल है, बताइए क्या होगा। इसमें तो सोचने की भी जरूरत नहीं है। हमारे जो कंडीशंस थी AROMATIC और हमारे ANTI-AROMATIC होने के लिए, सबसे पहली कंडीशन ही क्या पढ़ी थी हमने, they both should be cyclic. क्या ये हमारा साइक्लिक है? नहीं, तो, तो वैसे भी हम लोग बिना सोचे समझे क्या लिखेंगे, NON-AROMATIC। ठीक है, दिस इज NON-AROMATIC। एक और एग्जांपल देख लेते हैं हम लोग। हाँ जी बताइए, कितने बच्चे कह रहे हैं कि ये AROMATIC है कि एक दो, ये हमें एक पाई बॉन्ड दिख रहा है, उसमें हमारे दो इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे, दो इलेक्ट्रॉन होने के बाद क्या होगा कि ये हमारा AROMATIC हो जाएगा, हकल रूल फॉलो कर रहा है, साइक्लिक है, सब कुछ है, सब कुछ है क्या? ये देखो, क्या ये sp2 है, क्या ये प्लेनर है? ये हमारा sp2 ही नहीं है, प्लेनर ही नहीं है, तो ये हमारा AROMATIC और ANTI-AROMATIC की कंडीशन में हम लोग कैसे रख सकते हैं? तो this is also NON-AROMATIC compound. एक जो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन जो अभी NEET में भी आया था कुछ टाइम पहले, वो देख लेते हैं। हाँ जी, ये बताइए, ANTI-AROMATIC, AROMATIC, NON-AROMATIC, तीन ही आपके पास ऑप्शंस है या नन ऑफ these. क्या होगा ये हमारा? साइक्लिक है, प्लेनर है, कॉन्जुगेशन भी हो रही है, सब कुछ हो रहा है। इलेक्ट्रॉन्स गिन लेते हैं हम लोग, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ। आठ में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, क्या होना चाहिए था इसको? ANTI-AROMATIC होना चाहिए था। क्या होना चाहिए था इसको? ANTI-AROMATIC। मैंने क्या बोला, होना चाहिए था, बट ये ANTI-AROMATIC नहीं होता। ये क्या होता है हमारा, याद रखेंगे हम लोग, NON-AROMATIC कंपाउंड। क्या होता है ये हमारा? Non AROMATIC कंपाउंड। क्यों? क्योंकि जितने भी हमारे छह से ऊपर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसमें क्या होता है, हमारे ये स्ट्रक्चर में बहुत ज्यादा स्ट्रेन आ जाता है। तो ये स्ट्रक्चर इस जो ये वाला स्ट्रक्चर हमें दिख रहा है इसमें हमारा नहीं होता, ये हमारा ये हमारा क्या हो जाता है, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है, लाइक दिस। सॉरी ट्यूब बोला मैंने, ये हमारा टब लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है, टब लाइक स्ट्रक्चर, जैसे टब होता है तो ये हमारा स्ट्रक्चर इसमें आ जाता है और ये हमारा टब लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है स्ट्रेन की वजह से। तो दिस इज नॉन प्लेनर, ठीक है, ये हमारा नॉन प्लेनर स्ट्रक्चर हो जाता है। तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं this is non aromatic compound, ठीक है। मैं आशा करती हूँ कि जो भी आज हम लोगों ने पढ़ा होगा AROMATIC, ANTI-AROMATIC और NON-AROMATIC के बारे में आप सबको समझ आया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है आज के टॉपिक को लेके तो आप हमें <clears throat> कमेंट कर सकते हैं या फिर हमारा जो पेज है उस पर आप लोग मैसेज कर सकते हैं। Thank you so much.